नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम CISF constable tradesman के एग्ज़ाम के लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड और एग्ज़ाम ओरिएंटेड जीके के कुछ क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस करेंगे। सभी क्वेश्चंस आपको बाइलिंगुअल हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अपीयर होंगे और इनकी पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप या फिर व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। दोस्तों CISF constable tradesman का जो एग्ज़ाम डेट है वो चेंज हो चुकी है। अब जो न्यू एग्ज़ाम डेट है वो है six nine two thousand and twenty. उसके बारे में मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए। शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, which one of the following hormone is called emergency hormone. निम्नलिखित में से किस हार्मोन को आपातकालीन हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, एड्रीनलिन। दोस्तों एड्रीनलिन नामक हार्मोन होता है वो एड्रिनल मेडुला से स्रावित होता है। जब कभी भी हमारी बॉडी स्ट्रेस में होती है या बॉडी को क्विक रिस्पॉन्स की आवश्यकता होती है तो उस समय पर एड्रेनलिन नामक हार्मोन स्रावित होता है, इसीलिए इसे इमरजेंसी हार्मोन कहा जाता है। अगला प्रश्न है, who was the viceroy at the time of Quit India movement, यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन के समय वाइसराय कौन था? तो इसका आंसर है दोस्तों option number C, Lord Linlithgow. ठीक है, 8 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी के नेतृत्व में क्विट इंडिया मूवमेंट शुरू हुआ था, इसीलिए इसे अगस्त मूवमेंट के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों इसी क्विट इंडिया मूवमेंट में महात्मा गांधी ने डू और डाई यानी कि करो या मरो का नारा दिया था। इतनी बात आप यहाँ से याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, who was the first recipient of the Jnanpith award. तो ज्ञानपीठ पुरस्कार के प्रथम प्राप्तकर्ता का नाम बताइए। दोस्तों ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है वो 1965 में स्टार्ट किया गया था और यह साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला एक उत्कृष्ट पुरस्कार है। ठीक है, इसके सर्वप्रथम प्राप्तकर्ता थे दोस्तों डॉक्टर जी शंकरा कुरूप। ठीक है, जी शंकरा कुरूप जो है वो मल, मलयाली साहित्य के लेखक थे। इनको 1965 में ये पुरस्कार दिया गया था। और यहाँ से क्वेश्चन और पूछा जाता है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला का नाम बताइए। ठीक है, तो ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला थी आशापूर्णा देवी, जो कि एक बांग्ला लेखक थी। उनको 1976 में ये दिया गया था। ठीक है, आप यहाँ से मुझे कमेंट बॉक्स में एक आंसर लिख के बताएंगे कि 2019 में 55वां ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया था। ठीक है, ये करंट की दृष्टि से महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो इसीलिए आप मुझे इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, blood does not coagulate inside the body due to the presence of. तो जो हमारी बॉडी के अंदर ब्लड होता है वो कोगुलेट नहीं होता है, यानी कि वो जमता नहीं है। वो क्यों नहीं जमता है, किसकी उपस्थिति के कारण वो नहीं जमता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, हिपेरिन। दोस्तों हमारी जो ब्लड वेसल्स होती हैं उनकी दीवारों में हिपेरिन होता है, ठीक है, और हिपेरिन जो है वो ब्लड को कोगुलेट होने से रोक देता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हिपेरिन। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों अगला प्रश्न है, how many chambers does a mammalian heart है? काफ़ी इजी क्वेश्चन है। तो एक स्तनधारी के दिल में कितने कक्ष होते हैं? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चार कक्ष होते हैं, ठीक है, दो एट्रियम और दो वेंट्रिकल। तो प्रत्येक स्तनधारी के दिल में कितने कक्ष होते हैं? चार कक्ष होते हैं। फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है मैमेलियंस का। अगला प्रश्न है दोस्तों, which river flows between the Satpura and Vindhya ranges? तो सतपुड़ा और विंध्याचल रेंज के बीच में कौन सी रिवर बहती है? तो इसका आंसर है option number D, river Narmada. तो सतपुड़ा रेंज और विंध्याचल रेंज के बीच में बहती है दोस्तों रिवर नर्मदा। अगला प्रश्न है, the busiest oceanic trade route of the world is in. तो दुनिया के सबसे व्यस्त समुद्री मार्गों में से कौन सा समुद्री मार्ग है? दोस्तों इसका आंसर है अटलांटिक महासागर। दोस्तों अटलांटिक महासागर का नॉर्थ अटलांटिक रूट, ध्यान से सुनिएगा, अटलांटिक महासागर का नॉर्थ अटलांटिक रूट जो है वो दुनिया का सबसे व्यस्ततम समुद्री व्यापार मार्ग है, जो कि दोस्तों नॉर्थ अमेरिका को साउथ अमेरिका से कनेक्ट करता है, ठीक है, और अफ्रीका को यूरोप से कनेक्ट करता है और यूरोप को एशिया से कनेक्ट करता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अटलांटिक महासागर। और रूट की बात आएगी तो अटलांटिक महासागर के अंदर नॉर्थ अटलांटिक रूट, ठीक है। अगला प्रश्न है, which of the following is called blue planet? तो निम्नलिखित में से किसे ब्लू प्लेनेट या फिर नीला ग्रह कहा जाता है? दोस्तों आपको पता है कि हमारी पृथ्वी को यानी कि अर्थ को ब्लू प्लेनेट कहा जाता है, क्योंकि अर्थ के सरफेस पे अबंडेंट मात्रा में यानी कि बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी है, इसीलिए इसे जो है ब्लू प्लेनेट कहा जाता है। Option number B earth is right answer. दोस्तों अगला प्रश्न है, Minamata disease was caused due to. तो जो मिनीमाता डिजीज होती है वो किस कारण होती है? दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मिनीमाता डिजीज जो है दोस्तों मरकरी पॉइजनिंग यानी कि पारे की पॉइजनिंग के कारण होती है। जब किसी कारणवश या फिर कंटामिनेटेड वाटर पी लेने से या और इंडस्ट्रियल रीजन से हमारी बॉडी के अंदर पारा जो है वो डिपॉजिट हो जाता है तो उसे ही मिनीमाता डिजीज कहते हैं। दोस्तों इस डिजीज में जो हमारे मसल्स होते हैं उनमें नंबनेस कॉज हो जाती है, यानी कि एक प्रकार का सुन्नपन आ जाता है और अटेक्सिया हो जाता है, ठीक है, और मसल वीकनेस और ब्लाइंडनेस, ठीक है, विजन को डैमेज कर देता है, यानी कि ब्लाइंडनेस कॉज कर देता है मिनीमाता डिजीज। और ये किसके कारण होता है? मरकरी पॉइजनिंग, पारे की पॉइजनिंग के कारण।
अगला प्रश्न है, the earth largest ice volume is present. तो पृथ्वी का सबसे ज़्यादा बर्फ की मात्रा कहाँ पाई जाती है? दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अंटार्कटिका में। ठीक है, पृथ्वी में सबसे ज़्यादा बर्फ जो है वो अंटार्कटिका के अंटार्कटिक आइस सेल में पाई जाती है, जो कि लगभग 14 मिलियन किलोमीटर का एरिया जो इसने कवर किया है। 14 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर का एरिया जो है इसके द्वारा कवर किया गया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, Antarctica. दोस्तों अगला प्रश्न है, circulatory system is made up of. तो जो हमारा परिसंचरण तंत्र होता है, रक्त परिसंचरण तंत्र होता है, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम, वह किस किस से मिलके बना होता है? तो इसका आंसर है blood vessels, heart and blood, यानी कि जो रक्त वाहिकाएं होती हैं जिनके थ्रू ब्लड सर्कुलेट होता है पूरी बॉडी में, और हार्ट और रक्त, इन तीनों को मिलके बना रहता है दोस्तों हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम। ठीक है, option number C is right answer. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस सागर का खारापन सबसे अधिक है? Which sea has the highest salinity. दोस्तों जो मृत सागर है, डेड सी, ठीक है, डेड सी में हाईएस्ट सैलिनिटी है, इसमें टोटल 33.35% सैलिनिटी है। ठीक है, डेड सी में कितनी सैलिनिटी है? 33.35%। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, मृत सागर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम्स में पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत पर कितने राजवंशों ने शासन किया था? How many dynasties ruled over Delhi Sultanate. तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। दिल्ली सल्तनत के ऊपर 5 राजवंशों द्वारा शासन किया गया था, जिनके नाम हैं मुमलुक डायनेस्टी, जिसको कि हम दास वंश भी बोलते हैं, ठीक है, एंड खिलजी वंश, तुगलक डायनेस्टी, सैयद डायनेस्टी और लोधी वंश। ठीक है, इन 5 वंशों ने दिल्ली सल्तनत पर शासन किया था। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा? 5 डायनेस्टीज। अगला प्रश्न है दोस्तों, अंग्रेजों ने रैयतवाड़ी व्यवस्था सर्वप्रथम कहाँ से आरंभ की थी? The Ryotwari settlement was introduced by the Britishers in the Madras presidency. दोस्तों जो रैयतवाड़ी प्रथा थी ये एक लैंड रेवेन्यू सिस्टम था, यानी कि भू राजस्व प्रणाली थी, और इसको अंग्रेजों ने मद्रास प्रेसिडेंसी से शुरू किया था। यहाँ से एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि जो रैयतवाड़ी व्यवस्था थी वो किसके द्वारा इंट्रोड्यूस्ड की गई थी? दोस्तों 1820 में, 1820 में थॉमस मुनरो के द्वारा। किसके द्वारा? थॉमस मुनरो के द्वारा रैयतवाड़ी प्रथा जो है वो इंट्रोड्यूस की गई थी ब्रिटिश इंडिया में। अगला प्रश्न है दोस्तों, कोच्चि रिफाइनरी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के अंतर्गत आती है? Kochi refinery comes under which sector? तो इसका आंसर है पब्लिक सेक्टर। ठीक है दोस्तों, कोच्चि रिफाइनरी जो है ये 1964 में स्थापित की गई थी और यह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की संपत्ति है, यानी कि एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है। और इसकी पेरेंट कंपनी कौन सी है? इसकी पेरेंट कंपनी है दोस्तों भारत पेट्रोलियम, यानी कि बीपीसीएल। ठीक है, भारत पेट्रोलियम की एक पार्ट है कोच्चि रिफाइनरी, जो कि कोचीन में प्रेजेंट है।
तो दोस्तों ये थे हमारी आज की प्रश्न। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाकर हमारी वीडियोस को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। और इनकी पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए या फिर व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ जाइए, वहाँ पर आपको हमारी प्रीवियस वीडियोस की और अपकमिंग वीडियोस की पीडीएफ्स फ्री में अवेलेबल हो जाएंगी। तो अगर आप वीडियो आपको अच्छी लगी है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा इसको, एटलीस्ट जितने लोग वीडियो को देख रहे हो उतने लोग लाइक कर देना, जिससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।